हेलो एबरीवन जैहिंद वंदे मातरम फ्रेंड्स जो पिछला लेक्चर था हमारा उसमें हमने कुतुबुद्दीन एवक के बारे में पढ़ा था जो कि गुलाम वंस का संस्थापक है आज इस वीडियो में हम कुतुबुद्दीन के बाद इल्तुतमिष के बारे में पढ़ेंगे और जानेंगे कि कुतुबुद्दीन के बाद इल्तुतमिष ने दिल्ली सलत्रत में कैसा सासन किया तो देखिए इस वीडियो में हमने लिखा है इल्टुतमिश और इल्टुतमिश का सासन 1211 से 1236 इसवी तक है एक बात मैं आप लोगों को और बता देना चाहता हूं कि यहाँ पर हम उन्हीं पॉइंट्स को कवर करेंगे जो एक्जाम के point of view से important है बहुत ज्यादा detail में चीजों को नहीं देखेंगे ताकि आपके काम की चीजें जो आपके एक्जाम के लिए important है वो आपको मिल पाएं चलिए तो इल्टुतमिश सासक बनता है कुत्वद्दीन एबक की मृत्यू के बाद कुत्वद्दीन के बाद कौन बनता है आराम्टाय के वैक्ति कारण से जो मन्ती हैं कुत्वद्दीन के इसके अमीर हैं वो अमीर इस अयोग के शासक को गद्दी से रियहास करते हैं और किसकों निमन्त्रन को बिदा लाएं刁 से बडायूँ से बुलाया जाता है और यह कहा जाता है कि आप इस गद्दी को दिल्ली के सासन को आप समा लिए यूंकि ये आराम साह के बसकी बात नहीं है तो इल्टु तमिश उन अमीरों के निमंतरण पर जाता है और दिल्ली पर अपना कंट्रोल स्थापित करता है और आराम साह को गद् साथ ये कुत्वुद्दीन एवक का दामाद भी था ये कुत्वुद्दीन एवक का गुलाम भी है और कुत्वुद्दीन एवक का दामाद भी है तो इसलिए इल्टु तमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है कारण समझिए इल्तुतमिष कुतुबुद्दी नहबक का गुलाम है कुतुबुद्दी नहबक महम्मद गौरी का गुलाम था इसलिए इल्तुतमिष को गुलामों का गुलाम कहा जाता है या दासों का दास कहा जाता है दोनों बाते एक ही है भ्यान रखिएगा अगर आपसे पूछा जाए गुलामों का गुलाम किसे कहा जाता है तो वो इल्तुतमिश है ये इल्तुतमिश कुतबुद्दीन एबक का गुलाम भी है और इसके अलावा कुतबुद्दीन एबक का दामाद भी है और कहां सासन कर रहा था ये वदायूं में और इसको वदायूं से बुलाया जाता है दिल्ली और ये दिल्ली पर नियंतरन स्थापित करता है अपना कंट्रोल लेता है और आराम सा को गद्धी से उतार दिया जाता है इसके बाद इल्तु तमिश दिल्ली का सासक बनता है अगल इसने दिल्ली को राजधानी बनाया इसी कारण से ध्यान रखिएगा अगला फिर क्वेश्चन एक आएगा कि दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कौन है तो दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश है यह सवाल कई बार पूछा जा चुका है ध्यान दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश को माना जाएगा किसको इल्तुतमिश किस सासक ने दिल्ली को राज़ानी बनाया तो वो इल्तुतमिश ये दोनों पॉइंट्स आपको याद रखने हैं दोनों इंपोर्टेंट है अब देखिए अब इल्तुतमिश क् सासक बनने के बाद इल्टु तमिश के सामने कुछ समस्याएं आती हैं तो उनका अंत करना भी बहुत जरूरी है इल्टु तमिश के सासन के समय एक व्यक्ति है यालदोज इसके बारे में हम पहले पढ़ चुके थे ताजुद्दीन यालदोज ये ताजुद्दीन यालदोज मुहम्मद गौरी का गुलाम है और कुतुद्दीन अबग भी किसका गुलाम था? मुहम्मद गौरी का और पिछले वीडियो में हमने देखा था कि मुख्य रूप से जो चार गुलाम थे मुहम्मद गौरी के उनको अपना अलग-लग छेतर सौपकर मुहम्बगौरी वापस चला गिया था तो उनमें से ही एक गुलाम था ताजुद्दिन यालदोज और इस विक्ति को भी सासन सौपकर वो कहां चला गिया था यह वो रहता था तो यालदोज ने इल्थु तमिष के समय हमला कर दिया दिल्ली पर और इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ जिसे तराइन का तीसरा युद्ध कहा जाता है तराइन का तीसरा युद्ध और तराइन के दो युद्ध तो हम पहली पढ़ चुके 1191 और 1192 में और ये 1215 इस भ और यालदोज हार जाता है ओके अब इसके बाद 1229 इसवी यह बहुत इंपोर्टेंट है ज्यान रखना है 1229 इसवी में इल्थु तमिष सुल्तान की उपाधी प्राप्त करता है खलीफा से खलीफा का मतलब होता है मुसलिम धर्म गुरु को ही खलीफा कहा जाता था और खलीफा से सुल्तान की उपाधी प्राप्त करता है और कुत्वद्दीन एवक ने सुल्तान की उपाधी धारन नहीं की थी तो दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जिसने खलीफा से सुल्तान की उपाधी धारण की तो वो कौन है इल्तुतमिश है इस बात को भी आपको याद रखना है और ये काम उसने कब किया है 1229 इस भी में ठीक है अब इसके बाद जो अगली important बात है वो ये कि इल्तुतमिश ने चिहाल गनी का गठन किया चिहाल गनी का गठन अब ये चिहाल गनी क्या है तो ध्यान से सुनिए ये 40 तुर्क सरदारों का एक संगठन था जिसमें शर्त थी कि वही व्यक्ति होगा जो तुर्क हो 40 तुर्क सरदारों का संगठन यानि इस संगठन में जो 40 लोग होंगे उनके लिए ये जरूरी था कि वो तुर्क हों कहां के मुसल्मान हों तुर्की के हों तुर्क शेतर के हों और कहीं के मुसल्मान नहीं जैसे इरान इत्यादी के नहीं कहां की होने चाहिए तुर्की होन इस वंस को कहा जाने लगा इलबारी वंस इसके अलावा हमने पड़ा था मामलूक वंस और एक नया नाम ही आया इल बारी वंसISE इसे इलबारी तुरक कौन है पहला तो यह इसको नूट कर लीजी है आप लो अब हम लोग देख लेते हैं इल्टु तमेश के बारे में एक दो important point और इकता विवस्था किस शुरुवाद करने वाला वेक्ति कौन था तो वो भी इल्टु तमेश इल्टु तमेश ने इकता विवस्था की शुरुवाद की है इल्टु तमेश के दोरा इकता विवस्था की शुरुवाद की और इकता विवस्था का मतलब होता था कि सैलरी के बदले जमीन देना किसी भी व्यक्ति को सैलरी के बदले आप क्या दीजिए अधिकारी हैं आपकी सेना के उनको जो आप salary वग्यारा देते हैं, जिसमें आप नगदवेतन दे सकते हैं, सोना चांदी दे सकते हैं, मोहरें दे सकते हैं, उनके इस्थान पर क्या देने लगेंगे? जमीन. इसी क्या कहा जाता था? इकता विवस्था. ठीक है? इकता विवस्था. आप देखिए, इलतु तमिश का मकबरा. सुल्तान गडी का मकबरा. और इस मकबरे को इलतु तमिशने दिल्ली में बनवाया, और ये मकबरा उसने अपने पुत्र की याद में बनवाया. उसके पुत्र की मृत्ती हो गई थी, और पुत्र का नाम था नसीरुद्दीन महमूद. अपने पुत्र नसीरुद सुख दीन महमूत की याद में इलतुतमिश Import ने कौन सा मकबरा बनवाया तक अब ध्यान रखेंगे सुलतान गड़ी का मचबरा और ये भारत में बनने वाला पहला तुर्क मकबरा था तुर्की धंग से बनने वाला भारत के अंदर पहला मकबरा इसका नाम था सुल्तान गडी का मकबरा दूसरा इसने बनवाया अपना सोयम का मकबरा इल्टुतमिश का मकबरा और ये भी कहा है दिल्ली में दिल्ली तीसरा है मोस्ट इंपोर्टिन लगा लिजी इस पर यह अतारकिन का दरवाजा अतारकिन दरवाजा और ये अतारकिन दरवाजा इसने बनाया नागौर में कहां बनवाया नागौर में और नागौर कहां है राजस्थान में और ध्यान रखिएगा सवाल अगर एक्जाम में आता है कि अकबर को बुलंद दरवाजा बनवानी की प्रेड़ना कहां से मिली तो वो प्रेड़ना मिली है अतारकिन दरवाजे से उसने बुलन दरवाजा जो अकबर ने बनवाया फतहपुर सीकरी में जो है उसको बनवानी की प्रेड़ना उसे कहां से मिली थी इसी अतारकिन के दरवाजे से ये इसके द्वारा बनवाएगा कुछ महत्पून इस् हौज ए सम्षी भी बनवाया हौज ए शम्षी हौज ए शम्षी भी बनवाया और इसके अलावा इसने कुतुब मीनार का निर्मान कारे भी पूरा करवाया कुतुब मिनार का निर्मान पूरा करवाया और कुतुब मिनार बनना किसके समय में शुरू हुई थी तो कुतुब दीन एबक के समय में अब वहाँ पर हमने ये बात नहीं देखी थी कि कुतुब मिनार के बारे में कुतुबुद्दीन एवक के गुरू का नाम था, कुतुबुद्दीन बक्तियार काकी, ये कुतुबुद्दीन एवक के गुरू थे, कुतुबुद्दीन बक्तियार काकी, इनके नाम पर कुतुब मीनार नाम पड़ा है तो मीनार का नाम किसके नाम पर है? कुतुब उद्दीन बक्तियार काकी के नाम पर इस यह को आप ध्यान रखना और कुतुब मीनार की उचाई 72.5 मीटर है जिसकी उचाई है और इसमें उपर तक जाने में 389 सीडियां है हलाकि ये तिनी important बात है नहीं लेकिन है तो हम लिख लेते हैं सीडियां है इसके अलावा कुत्ब मिनार 5 मंजिला उची है इसमें 5 मंजिले हैं कितनी मंजिले हैं? 5 5 मंजिल और इसकी पांचमी मंजिल का निर्माण करवाया था फिरोज शाहत तुगलक ने ध्यान रखिया, सबसे पहले ये कितने मंजिल तक थी? 4 मंजिल तक यानि जब इसने कुत्ब मिनार का निर्माण पूरा करवाया तो ये 4 मंजिल तक थी लेकिन आसमानी बिजली गिरुने की वज़े से चौथी मंजिल को नुकसान पहुंचा तो उस चौथी मंजिल की मरमत भी फिरोज शाह तुगलक ने करवाई है और उस पर एक और पाँचवी मंजिल का निर्मान भी किस ने कराया फिरोज शाह तुगलक ने तो जो पाँचवी मंजिल है कुतो मिनार की पाँचवी मंजिल इसका निर्मान करवाया है फिरोज शाहा तुगलक ने F.S.T. फिरोज शाहा तुगलक ने करवाया इन बातों को आपको ध्यान रखना है ये इल्तु तमिश्च के बारे में थोड़ी सी बाते हैं जो एक्जाम के point of view से बहुत ज़्यादा important है और जितना मैंने आपको इसमें बताया है आपको वो सब याद रखना है और especially कौन सा? एक तो इसके इस्थापत्य इन 4-5 इस्थापत्य को आपको याद रखना है जो उसमें बनवाए इसके अलावा फिर से में एक बार revise करवा देता हूँ आपका कि इल्तुतमिश गुलामों का गुलाम कहा जाता है इल्तुतमिश इलबारी तुर्क है उसी की वज़े से इलबारी वंस इस वंस को कहा जाता है ये कुत्बुत्तीन का दामाद भी है और इसके अलावा इसने अपने पुत्र की याद में सुल्तानगडी के मकवरे का निर्मान करवाया इसने इकता विवस्था को सुरू करवाया इसने अतारकिन के दरवाजे का निर्मान करवाया इल्तुतमिश का यानि स्वयम का खुद का मकवरा भी दिल्ली में बनवाया अतारकिन के दरवाजा कहा है ये नागौर में है और बुलंद दरवाजे को बनवानी की प्रेड़ना अकबर ने कहां से ली थी तो अतारकिन के दरवाजे से ये एक्जाम के point of view से कुछ important point है तो ध्यान रखिएगा कि जो भी point में निल्तु तमिश में बताएं हैं और कुत बुद्धी नयवक में बताएं हैं वो आप अच्छे से याद करें ओके अगले वीडियो में हम फिर अगला सासक इसके बात देखेंगे ये कौन आता है थेंक्यो वेरी मुच